जय श्री राम मित्रों, आपके अपने YouTube channel bhaktiRas पर आपका स्वागत है। दोस्तों, महर्षि वाल्मीकि द्वारा रचित हिंदू धर्मग्रंथ रामायण में कई रोचक कथाओं का उल्लेख मिलता है। रामायण में रावण के अलावा और भी कई राक्षसों का वर्णन किया गया है। रावण के पुत्र मेघनाद के बारे में सभी जानते हैं, जिसे इंद्रजीत के नाम से भी जाना जाता था। मेघनाद एक दुष्ट राक्षस था, जिसका वध लक्ष्मण जी ने उसका सर काट कर किया था। पर ऐसा माना जाता है कि मृत्यु के बाद मेघनाद का कटा हुआ सर अचानक जोर जोर से हंसने लगा था। ऐसा क्यों हुआ, आइए जानते हैं। दोस्तों, आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। इसी आशा के साथ चर्चा आरंभ करते हैं। दोस्तों, मेघनाद लंकापति रावण का ज्येष्ठ पुत्र था। इंद्र से युद्ध जीतने के बाद मेघनाद इंद्रजीत के नाम से जाने जाना लगा और मेघनाद नाम उसे मेघों की आड़ में युद्ध करने के कारण मिला। रामायण की कथा के अनुसार मेघनाद श्रीराम और लक्ष्मण को मारना चाहता था। उसने युद्ध के दौरान सारे प्रयत्न किए, लेकिन वो राम और लक्ष्मण को मार न सका। खुद ही लक्ष्मण के घातक बाणों से मारा गया। लक्ष्मण जी बाणों के प्रहार से मेघनाद का सिर उसके शरीर से अलग कर दिया था। उसके बाद प्रभु श्री राम के आदेश पर मेघनाद के सिर को उनके आगे रखा गया। ये देख वानर और रीछ आश्चर्यचकित थे कि दुश्मन के सिर को प्रभु ने अपने पास क्यों रखा है। दरअसल श्रीराम मेघनाद की मृत्यु की सूचना मेघनाद की पत्नी सुलोचना को देना चाहते थे। उन्होंने मेघनाद की एक भुजा को बाण के द्वारा सुलोचना के महल में पहुंचा दिया। वो भुजा जब मेघनाद की पत्नी सुलोचना ने देखी तो उसे विश्वास नहीं हुआ कि उसके पति की मृत्यु हो चुकी है। उसने भुजा से कहा, अगर तुम सच में मेरे पति की भुजा हो तो मेरी दुविधा को लिखकर दूर करो। सुलोचना के इतना कहते ही भुजा हरकत करने लगी। उस कटे हुए हाथ ने आंगन में लक्ष्मण जी की प्रशंसा के शब्द लिख दिए। ये देखकर सुलोचना को विश्वास हो गया कि युद्ध में उसका पति मारा गया है। सुलोचना इस समाचार को सुनकर रोने लगी। फिर वह रथ में बैठकर रावण से मिलने चल पड़ी। रावण को सुलोचना ने मेघनाद का कटा हुआ हाथ दिखाया और अपने पति का सिर लाने को कहा। सुलोचना रावण से बोली कि अब मैं एक पल भी जीवित नहीं रहना चाहती, मैं पति के साथ ही सती होना चाहती हूँ। तब रावण ने कहा, पुत्री कुछ समय प्रतीक्षा करो, मैं मेघनाद का सर शत्रु के सर के साथ लेकर आता हूँ। लेकिन सुलोचना को रावण की बात पर विश्वास नहीं हुआ। तब सुलोचना मंदोदरी के पास गई। तब मंदोदरी ने कहा, तुम राम के पास जाओ, वो बड़े दयालु हैं। मंदोदरी के कहे अनुसार सुलोचना राम के पास पहुंची, जहां उसका परिचय विभीषण ने करवाया। सुलोचना ने राम से कहा, हे राम, मैं आपकी शरण में आई हूँ, कृपा कर मेरे पति का सिर मुझे लौटा दे ताकि मैं सती हो सकूं। राम सुलोचना की दशा देखकर दुखी हो गए। उन्होंने कहा कि मैं तुम्हारे पति को अभी जीवित कर देता हूँ, पर सुलोचना ने मना कर दिया और बोली, मैं नहीं चाहती कि मेरे पति जीवित होकर संसार के कष्टों को भोगें।
मेरे लिए सौभाग्य की बात है कि आपके दर्शन हो गए, मेरा जीवन सफल हो गया, अब जीवित रहने की कोई इच्छा नहीं है। राम के कहने पर सुग्रीव मेघनाद का सिर ले आए, लेकिन सुग्रीव के मन में यह आशंका थी कि मेघनाद के कटे हाथ ने लक्ष्मण का गुणगान कैसे किया। सुग्रीव से रहा नहीं गया। उन्होंने कहा, मैं सुलोचना की बात को तभी सच मानूंगा जब मेघनाद का कटा हुआ ये सिर हंसेगा। सुलोचना के सतीत्व की यह बहुत बड़ी परीक्षा थी। तब सुलोचना ने अपने पति के कटे हुए सिर से कहा, हे स्वामी, जल्दी हंसिए, वरना आपके हाथ ने जो लिखा है उसे ये सब सत्य नहीं मानेंगे। इतना सुनते ही मेघनाद का कटा सिर जोर जोर से हंसने लगा और इस तरह सुलोचना अपने पति की कटा हुए सिर लेकर चली गईं। दोस्तों, आशा है कि हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना और इसी प्रकार की भक्ति कथाओं के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जय श्री राम।